हेलो फ्रेंड्स, आज इस वीडियो में हम बात करेंगे canada visa PROCESSING के बारे में। जैसे आप सभी को पता है कि IRCC अपना PROCESSING TIME हर वीक अपडेट करती है। अभी जो डेटा रिलीज़ किया गया है वो सेकेंड अप्रैल तक का है। सेकेंड अप्रैल तक प्रोसेसिंग क्या चल रही है, किस वीज़ा कैटेगरी की, किस वीज़ा कैटेगरी में प्रोसेसिंग कम हुई है या किस वीज़ा कैटेगरी में प्रोसेसिंग फास्ट हुई है, उसके बारे में बात करेंगे। जो बच्चे अपने रिजल्ट की वेट कर रहे हैं मई 24 इनटेक के लिए, उनके लिए क्या पॉसिबल हो पाएगा मई 24 इनटेक। जिन बच्चों ने अभी फाइल लगानी है, जो बच्चे अटेस्टेशन लेटर की वेट कर रहे हैं, उनके लिए मई इनटेक का क्या होगा। जहाँ सितंबर इनटेक के लिए जो बच्चे अप्लाई करेंगे उनके लिए ये PROCESSING TIME आने वाले दिनों में कम होगी या ज़्यादा होगी। बहुत सारे क्वेश्चन आपके माइंड में हो सकते हैं। PROCESSING TIME में हम तीन कैटेगरीज को कवर करेंगे। पहले टीआर यानी कि टेम्प्रेरी रेजिडेंट की, दूसरा pr परमानेंट रेजिडेंट और फैमिली स्पॉन्सरशिप। ये तीनों कैटेगरीज के बारे में बात करेंगे। इस वीडियो को शुरू करने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट करूंगा, अगर अभी तक आपने हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि जो बच्चे मई इनटेक के लिए या सितंबर इनटेक के लिए अप्लाई कर चुके हैं या करने वाले हैं उनके लिए ये थोड़ा सा क्लियर हो जाए कि आने वाले दिनों में उन्होंने आगे क्या डिसीजन लेने हैं। सबसे पहले PROCESSING TIME के बारे में बात करेंगे। जो अभी लेटेस्ट अपडेट आई है, जो डेटा रिलीज़ किया गया है IRCC की तरफ से, वो सेकेंड अप्रैल 2024 तक का डेटा है। हर वीक PROCESSING TIME अपडेट किया जाता है। आप कभी भी ऑफिशियल वेबसाइट cic.gc.ca, जो IRCC की ऑफिशियल वेबसाइट है, वहाँ पर जाकर अपनी वीज़ा कैटेगरी, यानी कि आपकी कोई भी वीज़ा कैटेगरी है, आपने फाइल लॉन्च कर रखी है या करने वाले हैं, तो कभी भी आप इस वेबसाइट पर जाकर अपना PROCESSING TIME, अपने वीज़ा कैटेगरी का PROCESSING TIME चेक कर सकते हो। अभी बात करेंगे टेम्परेरी रेजिडेंस वीज़ा यानी कि टीआरवी की एप्लीकेशंस के बारे में। इसमें visitor visa, tourist visa, super visa, work permit, study permit, ये सारी कैटेगरीज आ जाती हैं। सबसे पहले अगर हम visitor visa की बात करें तो visitor visa का अभी जो PROCESSING TIME चल रहा है, पहले 21 डे था, एक दिन कम होकर 20 डेज अभी शो कर रहा है। जो हमें दो रिजल्ट आए हैं visitor visa के इस पूरे वीक में, उनका अगर मैं आपके साथ टाइम शेयर करूं तो करीब करीब 40 से 45 दिन आफ्टर बायोमेट्रिक अपडेट हमें समय लगा है दोनों ही एप्लीकेशंस पे। उसके बाद जे सिर्फ मैंने canada की बात की है, जो 20 डेज़ की बात की है। अगर आपका कोई अनदर कंट्री है तो आप जाकर वहां पर चेक कर सकते हो। visitor visa की जो एप्लीकेशंस हैं जे इनका PROCESSING TIME country wise change होता है। उसके बाद visitor visa इनसाइड canada की बात करते हैं तो 13 डेज़ में यानी कि 13 दिन में ऑनलाइन आपको आपकी एप्लीकेशन का रिजल्ट मिल सकता है। visitor visa इनसाइड canada का मीनिंग वो है कि अगर आपका कोई और स्टेटस है और canada में आप visitor visa अप्लाई करना चाहते हैं तो जस्ट 13 दिन में, 13 डेज़ में ऑनलाइन अप्लाई कर कर अपना रिजल्ट ले सकते हैं। दो दिन इंक्रीज हुए हैं, पहले 11 डे ये शो कर रहा है।
visitor visa की ही एक और कैटेगरी है। visitor visa के लिए पेरेंट्स और ग्रैंड पेरेंट्स के लिए सुपर वीज़ा की एक कैटेगरी होती है। जो एप्लीकेंट canada में pr हैं या सिटीज़न है, जो अपने पेरेंट्स और ग्रैंड पेरेंट्स को, सिर्फ पेरेंट्स और ग्रैंड पेरेंट्स को बुलाना चाहते हैं सुपर वीज़ा पे, तो उनके लिए जो कैटेगरी है सुपर वीज़ा की, उसमें 56 डेज़ इस समय शो कर रहा है। इसमें कोई चेंज नहीं आई, पिछले वीक भी 56 था, इस वीक भी 56 है। visitor visa एक्सटेंशन की बात करेंगे, जिन बच्चों के पास, जिन एप्लीकेंट्स के पास ऑलरेडी visitor visa है canada में, वो एंटर हो चुके हैं और visitor visa को एक्सटेंड करवाना चाहते हैं, उसमें ऑनलाइन 74 डेज़ लग रहे हैं, दो दिन इंक्रीज़ हुए हैं। अगर आप पेपर बेस्ड फाइल सबमिट करते हैं तो 113 दिन में आपको रिजल्ट मिल सकता है। visitor visa के बाद बात करेंगे study visa के बारे में। study visa में 11 वीक का इस समय टाइम चल रहा है। लास्ट टू वीक से कोई चेंज इसमें नहीं आई। उससे पहले एक वीक इंक्रीज़ हुआ था, उससे पहले टेन वीक था, यानी कि इस समय टेन टू इलेवन डेज़ का समय चल रहा है। अगर हम इसको देखते हैं तो सिक्सटी टू सेवेंटी डेज़ में बच्चों के रिज़ल्ट आने चाहिए, मगर जो पांच रिज़ल्ट हमें इस पूरे वीक में आए हैं study visa के, उसमें जो टाइम लगा है, ये सारी एप्लीकेशन दिसंबर मंथ की थी, जनवरी और फरवरी मंथ की सिंगल एप्लीकेशन का रिज़ल्ट हमें आना अभी स्टार्ट नहीं हुआ। अगर आपको, आपने जनवरी और फरवरी में अपनी एप्लीकेशन लगाई थी तो रिज़ल्ट आया तो नीचे कमेंट कर कर ज़रूर बताइए कि आपको रिज़ल्ट आ चुका है। मगर जो दिसंबर की फाइल्स हैं उन सभी के रिज़ल्ट आ रहे हैं, जिनको करीब करीब 90 डेज़ तक का समय इस समय लग रहा है। तो आने वाले दिनों में जो बच्चे मई इनटेक की वेट कर रहे हैं, जिन बच्चों ने अपनी फाइल ऑलरेडी मई 24 इनटेक के लिए लॉन्च की हुई है, उन बच्चों के लिए मई इनटेक पॉसिबल हो जाएगा। जिस स्पीड से ये रिजल्ट आ रहे हैं, अगर इसी स्पीड से भी चलते हैं तो भी जो जनवरी की फाइल्स हैं या फरवरी की फाइल्स हैं, आने वाले समय में पॉसिबिलिटी है कि आपको आपका रिजल्ट जल्दी ही मिल जाए। अगर आपकी फ़ाइल को 11 वीक से ज़्यादा समय हो चुका है तो वेब फॉर्म रेज आप कर सकते हैं, उसमें आपका कोई भी कॉस्ट नहीं जाता। इसके बाद जो study परमिट आउटसाइड canada की बात, आउटसाइड canada की हमने बात की, इनसाइड canada की बात करते हैं। इनसाइड canada का जो पहले का टाइम था, लास्ट वीक नाइन वीक था, अभी एक वीक इंक्रीज होकर टेन वीक शो कर रहा है। ये पहले काफ़ी समय चार वीक यानी कि एक मंथ पे रहा, अभी टू एंड हाफ मंथ चल रहा है, टेन वीक का इस समय टाइम चल रहा है। study परमिट इनसाइड canada का मीनिंग है, अगर आप tourist visa, visitor visa, work permit या किसी भी वीज़ा कैटेगरी के साथ canada में एंटर हुए और वहाँ पर जाकर अगर आप study visa के लिए अप्लाई करते हैं तो study परमिट इनसाइड canada में आपकी एप्लीकेशन जाती है, जिसमें आपको 10 हफ्तों में आपकी एप्लीकेशन पे रिजल्ट मिल सकता है। इसके बाद study परमिट एक्सटेंशन की बात करेंगे। ये कैटेगरी उन बच्चों के लिए रहती है जो बच्चे ऑलरेडी canada में हैं, जिनके पास ऑलरेडी study परमिट है और वो उसको एक्सटेंड करवाना चाहते हैं, यानी कि एक साल का प्रोग्राम था, एक साल का प्रोग्राम और लेना चाहते हैं, दो साल का प्रोग्राम और कर कर वो बैचलर डिग्री में जाना चाहते हैं, तो उन सभी बच्चों के लिए 77 ऑनलाइन डेज, 77 ऑनलाइन डेज में बच्चों को रिजल्ट आ सकता है। पेपर बेस्ड 71 डेज। तो ये पूरा का पूरा प्रोसेस है, इसमें नाइन डेज कम हुए हैं अगर हम study परमिट एक्सटेंशन की बात करते हैं।
इसके बाद वर्क परमिट को लेकर, क्योंकि बहुत सारे बच्चे हैं, एप्लीकेंट हैं जो वर्क परमिट के लिए अप्लाई करना करते हैं, चाहे वो लीमिया के थ्रू क्लोज वर्क परमिट हो, चाहे वो स्पाउस ओपन वर्क परमिट के थ्रू जाते हों, तो इस समय जो टाइम लग रहा है, इंडिया की मैं बात कर रहा हूँ, वर्क परमिट का भी जो PROCESSING TIME है वो कंट्री वाइज चेंज होता रहता है। तो इंडिया की मैं बात करूँ तो 20 वीक्स इस समय जो टाइम लग रहा है, जो study परमिट से लगभग दुगना है। अगर study परमिट की बात करें तो 11 वीक है और वर्क परमिट के लिए 20 वीक इस समय टाइम चल रहा है और काफ़ी समय से ये 19 20 19 20 के आसपास चल रहा है। और इस पूरे वीक में सिर्फ एक स्पाउस ओपन वर्क परमिट का हमें रिजल्ट आया है, बाकी किसी भी बच्चे को वर्क परमिट की एप्लीकेशंस पे इस समय रिजल्ट नहीं आया। वर्क परमिट की सारी एप्लीकेशन काफ़ी स्लो है। आने वाले दिनों में जो अपडेट आई है टेम्परेरी रेजिडेंस वीज़ा को लेकर, जहां पर उस पर कैपिंग की बात की है, जहां पर मेजर कट की बात की है, आने वाले दिनों में कुछ ना कुछ इससे थोड़ा बहुत जो वीज़ा ट्रेंड है उस पर नेगेटिविटी आ सकती है, नेगेटिव रिजल्ट देखने को मिल सकते हैं। मगर सबसे अच्छी बात क्या है कि इस समय अगर मैं फर्स्ट जनवरी 2024 की बात करूं और आज की बात करूं, करीब करीब 4 अप्रैल हो चुका है, परमात्मा की दुआ है एक सिंगल रिफ्यूज़ल देखने को नहीं मिली, ना ही visitor visa की एप्लीकेशन पे, ना ही study visa की एप्लीकेशन पे, ना ही स्पाउस ओपन वर्क परमिट की एप्लीकेशन पे। सिंगल एप्लीकेशन पे अभी तक रिफ्यूज़ल नहीं आई। परमात्मा की दुआ है आने वाले दिनों में भी मैं उम्मीद करूंगा कि ऐसा ही रिजल्ट हमें देखने को मिलेगा। इसके बाद अगर हम बात करते हैं इनसाइड canada वर्क परमिट के बारे में, तो 102 दिन लग रहे हैं ऑनलाइन। 102 दिन में आपका रिजल्ट आपको मिल सकता है। अगर आप पेपर बेस्ड फाइल सबमिट करते हैं इनसाइड canada वर्क परमिट के लिए तो 15 दिन में भी आप अपना रिजल्ट ले सकते हैं। तो ये सारी जो कैटेगरीज मैंने आपके साथ डिस्कस की, ये सारी की सारी टेम्परेरी रेजिडेंस वीज़ा की एप्लीकेशन थी। अभी हम बात करेंगे परमानेंट रेजिडेंस यानी कि pr के बारे में। कैनेडियन एक्सपीरियंस क्लास में अगर आपकी एप्लीकेशन गई है तो 5 मंथ का समय आपकी एप्लीकेशन की प्रोसेसिंग को लगता है। अगर आप कैनेडियन एक्सपीरियंस क्लास में एप्लीकेशन लगाते हैं। अगर आप फेडरल स्किल्ड वर्कर प्रोग्राम, जिसको हम एफ एस डब्ल्यू पी के नाम से जानते हैं, जहां पर आपकी एप्लीकेशन को 5 मंथ का समय लग रहा है, जो लास्ट वीक से 1 मंथ कम हो चुका है। पहले 6 वीक था, इस समय 5 वीक में आपका फेडरल स्किल्ड वर्कर प्रोग्राम में अगर आपकी एप्लीकेशन है तो उसको प्रोसेस किया जा सकता है। उसके बाद फेडरल स्किल्ड ट्रेड प्रोग्राम, इसका कोई भी डेटा नहीं आया फर्स्ट मार्च 2023 के बाद कोई भी डेटा इसमें नहीं है। पीएनपी वाया एक्सप्रेस एंट्री की बात करें तो 6 मंथ का टाइम है और इसमें लास्ट वीक से लेकर अभी तक कोई चेंज नहीं आई। 6 मंथ पहले था और 6 मंथ ही इस समय टाइम चल रहा है। उसके बाद नॉन एक्सप्रेस एंट्री अगर आप बात कर रहे हैं पीएनपी की, यानी कि पीएनपी की फाइल नॉन एक्सप्रेस एंट्री आपने लगाई है तो 12 मंथ में आपकी एप्लीकेशन पे आपको रिजल्ट मिल सकता है।
उसके बाद क्यूबिक की कैटेगरीज आ जाती हैं। Quebec skilled worker Q S W nine month में, इसमें भी कोई चेंज नहीं है। Quebec business class, entrepreneurship, investors, self employed persons, चारों कैटेगरीज में अगर आपने क्यूबिक में अप्लाई किया है तो 54 मंथ में आपको रिजल्ट मिल सकता है। और ये तीन मंथ कम हुआ है, लास्ट वीक से तीन मंथ कम हुआ है और ये हर वीक दो से तीन मंथ कम होता जा रहा है। उसके बाद फेडरल सेल्फ एम्प्लॉयड का जो कैटेगरी आ जाता है, जिसको हम एफ एस सी बोलते हैं, 52 मंथ में आपको रिजल्ट मिल सकता है। अटलांटिक Immigration प्रोग्राम, इसमें सिक्स मंथ में आपको रिजल्ट मिल सकता है। और स्टार्टअप वीज़ा का 37 मंथ। इन तीनों कैटेगरी में कोई भी चेंज देखने को नहीं मिली। ये सारी की सारी कैटेगरीज जो मैंने आपके साथ शेयर की हैं, ये सारी की सारी कैटेगरीज परमानेंट रेजिडेंसी यानी कि pr की एप्लीकेशंस के बारे में है। इसके बाद फैमिली स्पॉन्सरशिप के बारे में बात करेंगे। फैमिली स्पॉन्सरशिप में अगर आपके spouse common law partner Canada से आउटसाइड से अप्लाई कर रहे हैं, यानी कि आपने होम कंट्री से अप्लाई कर रहे हैं और आपकी फाइल क्यूबिक को छोड़कर बाकी के सारे प्रोविंसेस में हो सकती है, तो आपको 12 मंथ में रिजल्ट मिल जाएगा। अगर आपके spouse common law partner outside Canada से क्यूबिक के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो 28 मंथ का समय लग सकता है, जहां पर दो मंथ इस समय कम हुए हैं और लास्ट दो से तीन मंथ से दो से तीन वीक से दो दो मंथ इस कैटेगरी में कम होते जा रहे हैं अगर आपके spouse common law partner outside Canada से क्यूबिक के लिए अप्लाई कर रहे हैं। उसके बाद स्पाउस कॉमन लॉ पार्टनर अगर इनसाइड canada से अप्लाई करते हैं और आपकी फाइल क्यूबिक के लिए नहीं है, बाकी किसी प्रोविंस के लिए, तो सिर्फ एट मंथ में, जहां पर भी एक मंथ हर वीक कम होता जा रहा है और इस समय एट मंथ में आपकी फाइल प्रोसेस हो सकती है। दूसरी कैटेगरी, अगर आपके spouse common law partner Canada में है और क्यूबिक के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो जहां पर 24 मंथ में आपकी फाइल की प्रोसेसिंग हो सकती है, जहां पर भी लास्ट चार मंथ से एक एक वीक, चार वीक से एक एक मंथ कम होता जा रहा है और 24 मंथ में आपकी फाइल पे रिजल्ट आपको मिल सकता है। पेरेंट्स एंड ग्रैंड पेरेंट्स के लिए अगर आपकी एप्लीकेशन pr की एप्लीकेशन लगी है और क्यूबिक को छोड़कर बाकी किसी प्रोविंस के लिए है तो 27 मंथ के लिए, जहां पर एक मंथ इंक्रीज हुआ है। और अगर आपके पेरेंट्स और ग्रैंड पेरेंट्स क्यूबिक के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो 38 मंथ और जहां पर 13 मंथ कम हुए हैं, कंटिन्यू 13 मंथ कम हुए हैं, तो जाने कि आपकी एप्लीकेशन करीब करीब 38 मंथ में प्रोसेस की जा सकती है। तो ये तीनों कैटेगरी का PROCESSING TIME था। जो बच्चे मई 24 इनटेक के लिए अप्लाई कर रहे हैं उनके लिए तो मई इनटेक पॉसिबल नहीं होगा। जिन बच्चों ने मई इनटेक के लिए ऑलरेडी अप्लाई कर रखा है उनके रिजल्ट जल्दी ही उनको मिल पाएंगे, वो उम्मीद रखें वो मई इनटेक में इनरोल हो सकते हैं। जो बच्चे सितंबर इनटेक के लिए प्लान कर रहे हैं तो जल्दी अप्लाई करें, जल्दी अटेस्टेशन लेटर लें, जल्दी अपनी फ़ीस पे करें और अपना प्रोसेस कंप्लीट करें ताकि जो आपको समय पर रिजल्ट आ सके। क्योंकि जिस स्पीड से PROCESSING TIME इंक्रीज़ हो रहा है, आने वाले दिनों में यही प्रॉब्लम जो इस समय मई इनटेक के बच्चे फेस कर रहे हैं, जिन्होंने तीन तीन चार चार मंथ पहले फाइल लगाई थी, आने वाले समय में ये प्रॉब्लम आपके साथ भी हो सकती है। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। ऐसी और वीडियो देखने के लिए आप सभी से रिक्वेस्ट करूँगा कि आप हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए और इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिए। Thank you so much.